जी हाँ नमस्कार दोस्तों बात करेंगे आंगनवारी भरती 2023 के ओफीशल नोटिफिकेशन के बारे में यहाँ पर बात कर रहे हैं जो लेटेस्ट वेकेंसी निकली हुई है 33,000 से 14 पदो भी जो वेकेंसी निकली हुई है उसके बारे में पूरा डिटेल डिसकेशन करेंगे महिला पुरुश अभ्यारती दोनों यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं साथ साथ यह जो वेकेंसी है इसकी भरती प्रक्रिया दिसंबर से पहले पहले पूरी कंप्लीट कर ली जा अलावाई जो वेकेंसी है ओल ओवर इंडिया यहाँ पर आप इंडिवीजुल भी देख सकते हो जिसे कारी करता कि 12,515 है 512 है सोरी इसके लावा 10,244 हेलपर के है परिवेक्षक या सूपरवाईजर के 7,244 पद है 3,514 आसस है योगिनी के पद है टोटल मिला के 3 सोरी यहा इसके अलावा यहाँ पर रिसेंट में मतलब कि अभी लास्ट मन्त में कितना क्या पेमेंट मिल रहा है इनको या लास्ट येर के जो कंडेड लगे है उनको अभी कितना वेतन मिल रहा है यह आप देख सकते हो कारेकरता का 12,500 रुपे अभी वेतन मिल रहा है परिजेंट में वहीं helper को 10,500, सही होगी नहीं को 10,500, supervisor को 22,500 रुपे पर मन्त यहाँ पे payment मिल रहा है, अभी यहाँ पे TADH allowances जो भी है, वो exclude यहन की एक तरीक से वो include नहीं है, इसके अलावा जो basic यहाँ पे वेतन बन रहा है उनका, वो बताया गया है, और I.U.S.E.M.A. के एकर में बात सकते हो, 2500 और 100 रुपया के साथ में general OBC, SCHT वाले सभी की यहाँ पे यह बता रखा है, और यहाँ पे आप apply कर सकते हो official website पर, जो कि मैं link नीचे दे दूँगा, इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हो, कार्यकरता पांचवी class pass है, तो आवेदन कर सकते हैं, दसवी class pass, helper पर परिवेक्षक 12 वी class pass और आसा सयोगनी 25 वी class pass, यह इनकी date मतलब एक तरीके से qualification दे रखी है, और साथ ही साथ यहाँ पे आपको मैं बता दूँगा, यह vacancy की भरती पर किरिया जो है, वो December 2023 से पहले पहले पूरी कर ली जाएगी, यह साफ लिखावा है, ICDs के official website पे 15 सित December 2023 इसके last date रहेगी, यह आप ध्यान रखना हो सकता है, changes हो जाए last date में, लेकिन जब भी आपको इसके regarding कोई भी notification आएगा, सूचना आएगी, हम आपको बता देंगे.